या फिर उत्तराखन की भाजपा सरकार, हमारा ये निरंतर प्रयास है कि हर युवा को उसकी रूची के अनुसार, योग्यता के अनुसार, नए अउसर मिले, सभी को आगे बढ़ने का उचित माध्यम मिले, सरकारी सेवाओं में भर्तियों का ये अभ्यान भी इसी दिशा में उठाया गया कदम है, बीते कुछी महिनों में केंद्र सरकार ने देश के लाखों युवाओं को नियुक्ति पत्र दिये हैं, देश भर में जहां भी भाजपा सरकारे हैं, केंद्र सासीत प्रदेश हैं, वहाँ भी बड़े स्तर पर इस प्रकार के अभ्यान चलाए जा रहे हैं, मुझे खुशी है कि आज इसमे उत्राखन भी जूट रहा है, साथियों हमें उस पुरानी धारणा को बदलना है कि पहाड का पानी और पहाड की जवानी पहाड के काम नहीं आती, ये चीज हमें बदलनी है, इसलिए केंद्र सरकार का निरंतर प्रयास रहा है कि उत्त्राखन के युवाओं, और ये हमारी हुआ पीड़ी, अपने घावों की तरफ लोटे, इसके लिए पहाड में रोजगार और स्फरोजगार के नए अवसर बनाए जा रहे हैं, आज आप देखिए, इतनी सड़के बन रही हैं, रेल लाइने बीच रही हैं, यानि उत्त्राखन में इंफ्रास्ट्रक्चर पर इतना निवेश हो रहा है, इससे दूर सुदूर गावों तक आना जाना तो आसान हो ही रहा है, बड़ी संख्या में रोजगार भी बन रहे हैं, कंस्ट्रक्शन के काम में स्रमीख हो, इंजीनियर हो, या फिर राव मट्रियल के उद्योग हो, छोटे-छोटे कारोबार हो, हर जगह काम के अवर्सर बढ़ रहे हैं, ट्रांस्पोर्ट सेक्टर में भी डिबांड बढ़ने से युवाओं को नए मोके मिल रहे हैं, पहले इस प्रकार के रोजगार के लिए भी उत्राखन के मेरे ग्रामीन नौजवानों को, हमारी बेटे-बेटियों को शेहर की तर भागना ही पड़ता था, गाउं गाउं में इंटरनेट सेवा, डिजिटल सेवा देने वाले, कॉमन सर्विस सेंटर्स में भी हजारों युवा काम कर रहे हैं, साथियों, जैसे जैसे उत्राखन के दूर सुदूर के इलाके, रोड, रेल और इंटरनेट की कनेक्टिविटी से जुड़ रहे हैं, वैसे वैसे टूरिजम सेक्टर का भी विस्तार हो रहा है, नए नए परियतन सल टूरिजम मैप में आ रहे हैं, इसमें उत्राखन के युवाओं को वही रोजगार घर के नद्दिग मिल रहे हैं, जिसके लिए वे पहले बड़े शहरों का रुख करते थे, मुद्रा युजना, टूरिजम में रोजगार और स्वरोजगार को बल देने में बहुत मदद कर रही हैं, इससे दुकान, ढाबे, गेस्ट आउस, होमस्टे, ऐसा व्यवसाय करने वाले साथियों को दस लाख रुपिय तक का रुण बिना गरंटी के मिल रहा है। पुरे देश में अभी तक 38 करोड मुद्रा रोण दिये गए है। इधन पाने वाले लगवक आठ करोड हुआ, पहली बार उद्द्यमी बने हैं। इसमें भी महिलाएं SC, ST, OBC वर्क के हमारे साथि उनका हिस्सा सबसे ज़्यादा है। उत्राखन के हजारों साथि भी इसका लाब ले चुके हैं। साथियों, भारत के युवाओं के लिए ये अद्वूत संभावनाओं का अमृत्काल है। आपको इसे अपने सेवाओं के माध्यम से निरंतर गती देनी है। एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आप उत्राखन के लोगों की उत्तम सेवा करेंगे। उत्तराखन को आप उत्तम बनाने में योगदान देंगे और इससे हमारा देश भी ससक्त होगा, समर्थ होगा, सम्रुद्ध होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। तो उत्तराखन रोजगार मेले की शुरुवात हो चुकी है, लाखों युवाओं को न्युक्ति पत्र यहाँ पर सौपे गए हैं, लेकिन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर संबोदित करते हों, इनसर आया, उनकी तरफ से कहा गया कि पहाड की जवानी और का पानी जाया नहीं जाना चाहिए.